Hello students, आज हम अपनी पार्टे कुस्तक मेधा के पार्ट तिन का अध्यन करेंगे जिसका शीशक है फूल का मुल्ले ये कहानी विश्विपरसित कभी रविन्दा टेगोर जी के द्वारा लिखी गई है इस पार्ट में रविन्दा टेगोर जी लोगों को ये समझाने का प्रियास किया है कि इश्वर के प्रति प्रेम उनकी भक्ती और उनके पवित्री रूप के सामने संसार की बहुम मुल्य से बहुम मुल्य वस्तु भी तुच्छ है इस कहानी में रविन्ना टेगोर जी फूल का मुल्ले क्या है के माध्यम से हमें समझा रहे हैं शीतकाल के दिन थे प्रचन शीत से पोश्पिसूप गए थे कुझ वित्यों और वन उपवनों में समस्त तरुणगण विशिशो विहीन माता पिता की तरह उदासीन से खड़े थे प्रचन कारतोता है तेज यानि कि पहुत तेज थंडी थे कुझ वित्यों कारतोता है लताओं से घिरा हुआ मार वित्या यानि कि गलिया उपुवन में समस्त पेड तरुणगण यानि के पेड बिना फूलों के सब कैसे थे उदास थे उदास थे पर यह सरोवर किसका है उस सरोवर के ठीक मध्य में एक कमल दल प्रफुल हो रहा है यह तो सुदास माली का सरोवर है ऐसा मनोहर फूल तो बसंत काल में भी नहीं मिलता यानि कि सरोवर की बात की गई जिसमें कमल के फूल वहां काफी खिले वे थे क्योंकि बसंत काल में भी ऐसे फूल नहीं खिलते पर उस ठंडी के मोसम में उसी यानि सुदास माली के सरोवर में कमल के फूल खिले वे थे वो भी खुश थे आनन दिते सुदास का मन आनंद से नाच उठा उसने सोचा राजा जी को आज पुष्प प्रदान करूंगा पुष्पो के प्रेमी राजा जी आज अकाल में खिले इस कमल फूल को पाकर मुँ मांगा मुल्य प्रदान करेंगे यानि कि मनी मन वह खुष हो रहा है इस फूल को में राजा जी को दूंगा तो इस आकाल के समय जबकि फूल नहीं है पर इस फूल को पाकर वो देखेंगे तो मैं उनसे मु मांगा मुल्य प्रदान करूंगा यानि कि मांगूंगा पवन की एक लहर आई कमल ने भी मानो प्रमुदित होकर एक छोका खाया यानि कि तेज हवा आई और कमल की पंकणियां भी खुष होकर होकर के हिली डुली उपर अकास में एक कोयल कूग गई यानि कि कोयल गा रही थी माली के मन ने माना की यह मंगल चिन है और माली ने सोचा यह मेरे लिए एक अच्छा चिन है सहसरत्र दल कमल पूल को लेकर सुधास माली राज महल के सामने प्रतिशित नेनों से खड़ा है यानि कि इंतिजार की घड़ी इंतिजार में वो खड़ा हुआ है राजा जी को समाचार बिजवाया है बस थोड़ी ही देर में राजा जी बुलाएंगे मन ही मन माली मोद मना रहा है मोद यानि कि हर्शित हो रहा है मुल्य का अभिलासी यानि कि इच्छा रख रहा है सुदास बड़े यतन से फूल की रखवाली में लीन था पंकुडी का एक भी तुशार कर उसने गिरने नहीं दिया यानि कि पंक्रियों पे जो उसकी बुंदे गिरिवी थी उसने एक भी नीचे नहीं गिरने दिर बड़े ही प्यार से उसको समाले वे था इस बीच राजपत से एक पूरुस इधर आ निकला कमल फूल निहार कर यानि कि देख कर वह पुरुस समी पाया सुदास से पूछने लगा फूल बेचेगा राजा जी के चड़नों में प्रस्तूत करना चाता हूँ सुदास ने संक्षिक सा उत्तर दिया मुझे तो यह फूल राजाओं के भी राजा जी के चड़नों में चड़ाना है भगवान तथागत पधारे हैं बोलो क्या दाम लोंगे वह बोला मैं आज एक मासा स्वन की आसा लेकर निकला हूँ यानि कि जो सज्जन व्यक्ति था उसने उस फूल को खरीदना चाहा और उसने कहा यह फूल मैं राजा के राजा हो यानि कि हमारे जो हमसे भी उपर राजा है और उनसे भी उपर हमारे परमीश्वर यानि भगवान वो उस फूल को उनके चड़नों में चड़ाना चाहता था इसके लिए वो उसका दाम पूछ रहे हैं कि तुम मैं इसका दाम दोंगा बताओ क्या लेना है तो यहां माली चुदार एक मासा स्वण की आसा लेकर क्याता है कि मैं निकला हूँ यानि कि मासा करत होता है एक तोले का बारवा भाग कि वो सोच के निकला है मुझे स्विकार है इतने में मंगल वाद्दे बजुटे यानि कि यंत्रु सेनाईया गुण्जुटी कुम-कुम चंदल के थाल सजाए गेत गाता हुआ रमणियों का व्रंद उधर ही चला आ रहा था यानि कि इस्त्रियों का जुंड उधर ही चला आ रहा था राजा प्रसंग जीत पैरों से चलते हुए भगवान बुद के दर्शन के लिए निकले थे राजा जी कहा जा रहे थे भगवान बुद के दर्शन के लिए नगर के बाहर यानि कि बाहर प्रांतर बाहर के सेत्र में में प्रभु गोतम पधारे थे कमल फूल निहार कर राजा जी हर्शित हुए और सोचने लगे प्रभू के पूजन के लिए पुष्प की कमी थी वहवपूरी हो जाएगी। राजा जी ने पूछा सुदास फूल का क्या मुल्य लेगा। महराज फूल तो इन सजन्ने ले लिया हैं। सुदास ने कहा। कितनी कीमत पर एक मासा सुण पर मैं दस मासा देता हूँ। यहां राजा ने फिर उसका दाम बढ़ा कि कितना का दस मासा। राजा जी ने माथा नवा कर वह सजन्न पोल उठा सुदास मेरे बीस मासे। यानि कि सजन्न व्यक्ति था उसने राजा के सामने सिर जुका कर कहा और सुदास से कहा कि मैं इसके बीस मासे देता हूँ। राजा जी का चेहरा कुछ उतर गया, उनका हिर्दे कुछ विशन हो गया, यानि कि फरिशान हो गया। इतने में वे है, सजन बोला महराज, आप और में आज भगवान बुद्ध के दर्शन के लिए निकले हैं, इस पुष्प के लिए आज आप और में राजा प्रजा के रूप में नहीं खड़े हैं, बलकि दो भक्तों के रूप में उपस्तित हैं। यानि कि दोनों ही क्या हैं, राजा भी और एक समान्य आद्मी भी, भगवान के लिए खड़े हैं, यानि कि उस पुष्प में कोई छोटा और बड़ा नहीं है, भगवान के लिए सब बराबर है। बुरा ना मानेगा राजन, आज हम भक्ती के प्रभाव में दुनियादारी की मर्यादा नहीं मानना चाहते हैं। स्मिती पून, वाणी में राजा जी ने कहा, हे भग्त जन, मैं राजी हूँ, प्रसंता पूर्वक मांग, प्रस्तुत करो। तुमने 20 मा से कहा, तो मेरे 40। यानि कि बड़ी ही उससे उन्होंने पूछा। भग्त इतना बोलने को ही था कि सुदास बोल उठा शमा के जी राजन, आज शमा करो, हे भग्त जन, मुझे ये कमल फूल बेचना नहीं है। इतना कहकर माली वहां से चलता बना, दोनों भग्त विश्मे भरे, नैनों से निहारते रहे, यानि कि आश्यरे से उसको देखते रहे। सुदास माली फूल लेकर नगर के बाहर आया, एका की खड़ा हुआ, यानि कि अकेला खड़ा हुआ, वहे विचारों में विलीन हुआ जा रहा था, यानि कि खोया जा रहा था, खो गया था। जिस भगवान बुद्ध के लिए ये भक्त लोग इतना द्रव्य खर्च करने को तयार हैं, वह पुरुष स्वैम कितना धनवान होगा, कितना महा मना होगा, उसके चड़नों में यह पुष्प अरपित कर दूं, तो मुझे ना जाने कितना द्रव्य मिलेगा। वट गुरुष की चाया में पदमाशन लगाकर भगवान बुद्ध विराजमान थे, उज्वल ललाहट मुझ पर आननद की प्रभा होटो से सुधा जर रही थी और नेनों से अमरित टपक रहा था। वट ब्रिक्ष होता है जो बहुत वर्षो पुराना पीड़ होता है बर्गत का पीड़। समझे मैं बच्चो और उसके चेहरे का जो वड़न की है ललाहट यानि की अलग ही उसका रूप दिख रहा था। मुँपर आनन्था प्रभाथी और होटो से सुधा जर रही थी नेनों से अमरित टपक रहा था। मेगोसी धीर गंभीर ध्वयनी इस तपस्वी के मुँझ से निकल रही थी सुधा स्थब्द होकर खड़ा रहा यानि की सांथ खड़ा रहा जुप जा जुप जा उसके मुझ से एक सब्द भी नहीं निकला वह तो निहार रहा था यानि की केवल सिर्पर से देखे जा रहा निर्मिष भाव से उस साधू की ओर निर्मिष यानि की बिना पलक जपके वे उस साधू की ओर देख रहा था भूमी पर जुपकर सुधास ने इस परम तपस्वी के चड़नों के आगे कमल फूल चड़ा दिया वट वुरुष के संगन कुंजों में से पक्षी बोल उठे पवन की लहर आई कमल की पंकडियां हिल मिलकर मानो हस उठी यानि कि वट ब्रश्क में पक्षियों गयर जो बैटे वे ते वो भी बोल उठे और पवन तेज हवा चली तो कमल की पंकडियां भी हिल मिलकर मानो हसने लगी यानि कि यहां कमल का फूल था वो भी बड़ा प्रसंत था और माली भी उसको भगवान के चर्णों में अर्पित करके आनंतित मना रहा था अपने मन से सुदास के सकून सफल हो गया स्मिती भरे मधूर स्वर में भगवान बुद्ध ने प्रश्ण किया हे वत्स कुछ कहना है कुछ चाहिए गदगद स्वर से माली ने कहा और कुछ भी नहीं आपके चर्ण रज की मात एक कणी का उसने कहा मुझे हे भगवान कुछ नहीं चाहिए मुझे सिर्फ आपके चर्णों की थूल का एक कर्ण ही मुझे दे दे तो यहाँ उस फूल का मुल्य क्या था सिर्फ भगवान के चर्णों में अर्पित करना जिसका मुल्य देने के लिए राजा और वेज सज्जन वेकती दोनों ही उसका जादा से जादा मुल्य देने के लिए तेयार हो गए थे चाहता तो सुदास्त मुल्य ले सकता था पर उसे समझ माया कि जब इतने राजाज होकर के इस फूल को खरीदने के लिए यानि खरीद के भगवान जी के चंड़ों में चड़ाना चाता था तो क्यों ना जो मेरी महनत का फल है, जो मेरी महनत से बना है, मैंने बनाया है क्यों ना इस फूल को मैं भगवान के चंड़ों में ही आरपित करूँ क्यों? क्योंकि जो हम करते हैं वो एक अच्छे मन से करना चाहिए ये नहीं कि किसी भी फल की इच्छा के लिए लालच के लिए हम लोग काम करते हैं, उसका अच्छे से चद्दाम पाने की सोचते हैं, यदि हम निर्षवार्थ भाव से उस काम को करते हैं, यहां सुदास ने, सुरूर में उसे सोचा कि इसका मुल्ले मुझे मिलेगा, पर भगवान के जब चण्णों में हम कोई चीज अर्पित करते हैं उच्छाए कितनी भी छोटी क्यों नहों भगवान हम से खुष होकर हमें उसका आश्रिवाद जरूर देते हैं देते हैं ना चलिए इस पार्ट में यही बात सामने आई है कि भगवान के सामने ना कोई छोटा है ना कोई बड़ा व्यक्ति जो भी कुछ अर्पित करता है भगवान के सामने वो छोटा व्यक्ति कर रहा या बड़ा भगवान की नजरों में सब बराबर है हम सोचते हैं कि भगवान के चण्णों में हम ज्यादा से ज्यादा अर्पित करेंगे धन देंगे तो हमें उसका फ़ल अच्छा मिलेगा ऐसा नहीं है एक गरीब व्यक्ति भी अपनी मेहन से कमाया हुआ चोटे से चोटा करण भी परमेश्वर के चण्णों में अर्पित करता है तो उसका भी फ़ल उसको मिलता है इ कि इतना अच्छा चड़ावा दूंगा उतना भगवान मुसे प्रसन होंगे ऐसा नहीं भगवान सिफ हमारे आच्रण से हमारे वैवार से हमारे कार्यों से प्रवावित होकर हमें आशीज देते हैं ना कि हमारे धनर दोलत को देखा है ठीके बच्चो आप नेक्स्ट वीड